नमस्कार, मेरा नाम है मुस्कान गंगराड़े और आप देख रहे हैं वोकल न्यूज़ शहडोल। आप सोच रहे होंगे कि आज मैं ये पानी की बोतल लेकर क्यों खड़ी हूँ, तो आज मैं आपको तरह तरह की हलचलों के बारे में बताने जा रही हूँ। इस बोतल में एकदम साधारण पानी है, लेकिन आपको एक उदाहरण देना था जिसमें समुद्र की ज़रूरत है। अब समुद्र मेरे हाथ में तो नहीं आ सकता, इसके लिए आपको क्या करना है कि इस बोतल को समुद्र और इसके पानी को समुद्र का अथाह जल भंडार समझना है। अब अभी तक तो ये पानी स्थिर था, लेकिन क्या होता है कि अचानक से समुद्र में एक ज़बरदस्त सुनामी आ जाती है, पानी में हलचल मच जाती है। ये हुआ हलचल का एक प्रकार। एक और तरह की हलचल होती है जिसे हम भूकंप कहते हैं। कुछ कम तीव्रता के भूकंप होते हैं जो आकर के चले जाते हैं, कुछ अधिक तीव्रता के विनाशकारी भूकंप कहलाते हैं। तीसरी तरह की हलचल होती है राजनीतिक हलचल, चुनावी हलचल। पहले जो दो हलचल मैंने आपको बताई, उनके मुकाबले ये वाली हलचल हमारे देश में काफ़ी ज़्यादा प्रचलित है और इसकी तीव्रता और प्रभाव हमारे देश में उन दो हलचलों के मुकाबले ज़्यादा देखे जा सकते हैं। विधानसभा चुनाव की घोषणा होने से जनवरी महीना इस तरह की हलचल का साक्षी रहा। चूँकि फरवरी और मार्च में वोटिंग होनी है, नतीजे आने हैं, तो इस तरह की हलचल के देर तक बने रहने की संभावना है। इस समय हलचल देखी जा रही है Punjab के गलियारों में। Navjot Singh Sidhu की एनआरआई बहन Suman Tur ने अपने भाई और कांग्रेस नेता Navjot Singh Sidhu पर गंभीर आरोप लगाए हैं। चंडीगढ़ में प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाकर Suman Tur ने कहा कि उनके भाई एक क्रूर व्यक्ति हैं। पिता की मौत के बाद मां निर्मल कौर और बहनों को उन्होंने घर से निकाल दिया और उनकी संपत्ति हथिया ली। मीडिया के सामने रोते हुए Suman Tur ने बताया कि किस तरह 1986 में Navjot Singh Sidhu ने मां को लावारिस छोड़ दिया था, जिसके 3 साल बाद दयनीय अवस्था में मां की दिल्ली के रेलवे स्टेशन पर मौत हो गई। प्रेस कॉन्फ्रेंस में Suman Tur एक फोटो के साथ देखी जा रही हैं। फोटो Navjot Singh Sidhu का है, जिसमें उनकी उम्र 8 से 9 साल के लगभग लग रही है। फोटो के माध्यम से Suman Tur Navjot Singh Sidhu के उस बयान को झूठा बता रही हैं जिसमें उन्होंने कहा है कि मात्र 2 साल की उम्र में उनके माता पिता न्यायिक तौर पर अलग हो गए थे। वे कह रही हैं कि उनके भाई ने उन्हें अपने घर से निकाल दिया और घर अपने नाम कर लिया। जब उनसे पूछा गया कि इतने सालों तक उन्होंने इस मुद्दे पर बात क्यों नहीं की, अभी ठीक चुनावों के पहले वे इस घटना को क्यों सामने लाई हैं, तो उन्होंने कहा कि मेरे पास अब तक सिद्धू के द्वारा दिए गए झूठे बयानों के खिलाफ साक्ष्य नहीं थे, मैं अब तक साक्ष्य इकट्ठा कर रही थी। उन्होंने कहा कि मैं चाहती थी कि सिद्धू जनता के सामने मां से किए गए दुर्व्यवहार के लिए माफी मांग ले, लेकिन जब मैं उनके घर गई तो उन्होंने दरवाजा तक नहीं खोला। इसके लिए मुझे प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलानी पड़ी। इस पूरे मामले पर Navjot Singh Sidhu की पत्नी नवजोत कौर ने कहा कि मैं Suman Tur को जानती तक नहीं। Suman Tur मेरे ससुर की पहली पत्नी से बेटी है, जिनसे मैं अब तक नहीं मिली।
Navjot Singh Sidhu की ओर से इस मामले पर अभी तक कोई प्रतिक्रिया नहीं आई है। Suman Tur के दावे सच के पैमाने पर खरे उतरते हैं या नहीं, ये तो तय नहीं है, लेकिन देश में चुनावी हलचलों का यह दौर अभी खत्म नहीं होगा, इस बात की गारंटी मैं आपको जरूर दे रही हूं। आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो लाइक, शेयर, Subscribe करना ना भूलें। देखते रहें वोकल न्यूज़ शहडोल।